हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ आप सभी अच्छे होंगे। चलिए स्टूडेंट्स, आज हम पढ़ने पढ़ रहे हैं unit eight chapter the Mumbai musician. Mumbai musician means Mumbai वाला म्यूजिशियन जो कि म्यूज़िक प्ले करता है। Okay. Once upon a time there lived a donkey name Gopu. एक बार का समय था, एक डंकी था, रहता था, उसका नाम था Gopu. He had worked for many years in the house of a farmer. देखिए बच्चों, वो काफ़ी टाइम से एक फार्मर के, किसान के घर पे काम करता था। He had carried many heavy sacks of corn and sugar cane. बच्चों, सैक्स होती हैं बोरियां, ठीक है, बोरियां। वो हैवी हैवी बोरियां लेके आता था। कॉर्न मीन्स मक्के की और शुगर केन गन्ने की, ठीक है। कॉर्न मक्का, शुगर केन गन्ना। From the farm to the factory, farm से खेती, खेत से फैक्ट्री तक। He was now very tired and old. बच्चों, वो बहुत थक चुका था और ओल्ड मतलब बूढ़ा भी हो गया था। The farmer said to Gopu, farmer ने डोंकी से बोला, you are a good donkey, तुम बहुत अच्छे डंकी हो। डंकी कौन होता है बच्चों? गधा, ठीक है, सभी को पता है गधा होता है, एनिमल होता है कि। Take this sack of corn and go and see the world before you become too old. तो फार्मर ने क्या बोला कि तुम इस बोरी, ये जो मक्के की बोरी है, इसको लेके जाओ और तुम पूरा वर्ल्ड देखो, तुम बूढ़े हो जाओ उससे पहले पहले, ज़्यादा बूढ़े हो जाओ उससे पहले पहले तुम पूरे वर्ल्ड को देखो। Gopu smiled and said good bye. Gopu ने उसकी तरफ देखा और हंसा और बोला good bye. He set off toward the city of Mumbai. वो मुंबई सिटी की तरफ चलना स्टार्ट करता है। I am good at music, बोलता है I am good at music, मैं गाने में अच्छा हूँ। I will go to Mumbai and be a musician there. मैं मुंबई जाऊँगा और वहाँ पे मैं एक अच्छा म्यूजिशियन बनूँगा। On the way he met a dog. रास्ते में बच्चों से कौन मिला? एक डॉग मिला। Where are you going ask Dopu. बच्चों, डॉग का नाम था डोपू। उसने डंकी से पूछा कि तुम कहाँ जा रहे हो? I am going to Mumbai to be a musician. बोलता है डोंकी, बोलता है कि मैं मुंबई जा रहा हूँ म्यूजिशियन बनने के लिए। Would you like to come too ask Gopu. Gopu donkey ने पूछा डॉग से कि तुम भी मेरे साथ चलोगे?
तो yes I would reply Dopu. Dog ने बोला यस मैं भी चलूँगा। Off went the two friends on the dusty road to Mumbai. दोनों दोस्त चलते हैं डस्टी रोड पे मुंबई की तरफ। They they saw a ball of fur in the middle of the road. बच्चों उन्हें एक फर, फर की एक बॉल मिलती है उन्हें रास्ते के बीच में। मिडिल मतलब बीच में, ठीक है, रोड सड़क। Who are you they ask. वो फर वाली बॉल से पूछते कि तुम कौन हो। I am Furry the cat said the cat. वो एक कैट होती है, ठीक है, बोलती I am Furry the cat said the cat. Would you like to come with us to become a musician. वो डॉग एंड डोंकी कैट से पूछते हैं क्या तुम भी हमारे साथ चलोगी म्यूजिशियन बनने के लिए। Asked Gopu and Dopu together. Oh I would love to come along replied Furry. बच्चों कैट बोलती है कि हाँ मैं भी तुम्हारे साथ चलूँगी। So off went the three together to become Mumbai musician. तो वो तीनों डोंकी डॉग एंड कैट तीनों जा, चले जा, जाते हैं म्यूजिशियन बनने के लिए Mumbai. Soon they met Koko the cock. उन्हें रास्ते में फिर कौन मिलती है? Cock. I love music and wish to join your band. वो बोलती है कि मुझे भी गाना पसंद है, मैं तुम्हारे तुम लोगों को ज्वाइन करना चाहती हूँ। They all reached a house with the light. वो घर पहुँच जाते हैं। They were very tired and hungry. बच्चे वो सभी थक जाते हैं और बहुत उन्हें भूख लगी होती है। हंग्री मीन्स भूख लगना, भूख लगना, टायर्ड मीन्स थकना, ठीक है। They peeped in through the window and saw a table with delicious food. बच्चों वो क्या करते हैं, विंडो से अंदर देखते हैं और उन्हें दिखता है कि वहाँ पे टेबल पे बहुत अच्छा खाना रखा है। They decided to sing to let the people inside know that they were musician. बच्चों वो लोग सब डिसाइड करते हैं कि हम सब गाते हैं ताकि जो अंदर घर के अंदर जो लोग हैं उन्हें पता चले कि हम लोग म्यूजिशियन हैं, ठीक है। दे सैंग, वो गाना गाना स्टार्ट करते हैं। The people inside thought that ghost has come to scare them. Ghost means भूत। जो लोग इनसाइड अंदर, थॉट मीन्स सोचना, स्केयर मीन्स डराना। बच्चों जो घर के अंदर जो लोग होते हैं वो ये सोचते हैं कि भूत आ गए हमें डराने के लिए। They ran away as fast as they could. बच्चों वो लोग तेज़ी से भागने लगते हैं जितना तेज़ वो भाग सकते हैं। Gopu, Dopu and Furry went into the house. बच्चों वो तीनों Gopu, uh, sorry, donkey, dog and cat तीनों अंदर चले जाते हैं घर के एंड एट द फूड, और वो खाना खा लेते हैं। Till they could eat no more, जब तक उनका पेट नहीं भरता वो खाते ही रहते हैं। बच्चों देखिए, आप सभी ने देखा है यहाँ पे कि किस तरह वो प्लान करते हैं और किस तरह वो अपनी भूख मिटाते हैं, किस तरह से वो लोगों को भगा देते हैं घर से और उनका सारा खाना वो खा के अपनी भूख मिटा लेते हैं। देखिए स्टूडेंट्स, यहाँ हमने न्यू वर्ड्स देखे। टायर्ड मीन्स थकना, म्यूजिशियन मतलब who play music, peeped, peeped means क्या होता है बच्चों? मतलब किसी चीज़ की तरफ जल्दी से देखना। डिलीशियस मतलब टेस्टी, घोस्ट मीन्स भूत, स्केयर मीन्स डराना। ओके, फियर, ठीक है। Why did the farmer tell Gopu to see the world? Farmer Gopu से, डोंकी से क्यों कहता है कि तुम, अ, वर्ल्ड, दुनिया देखो? As he was now very tired. बच्चों वो बहुत थक चुका था और बूढ़ा भी हो चुका था। Why did Gopu, Dopu and Fari want to go to Mumbai? To be a musician. बच्चों म्यूजिशियन बनना चाहते थे सारे, इसलिए वो मुंबई जाना चाहते थे। Why did the people in the house run away? बच्चों the people in the house run away as they thought ghost had come to scare them. सभी को समझ में आया बच्चों? If you were to join the animal band, which animal would you want to be? देखिए बच्चों, अगर आप सभी को, अ, एक एनिमल बैंड ज्वाइन करना होगा तो आप कौन से एनिमल बनोगे? Create the sound of that animal, get together with your friends as a group, create the sound of the animal each one of you wants. देखिए स्टूडेंट, आप सभी एक ग्रुप बनाइए एनिमल्स की और साउंड क्रिएट कीजिए, ठीक है। The donkey saw a ball of fur and it was a cat. If you were to see a big ball of fur, what could that be?
बच्चों वो तो एक कैट थी, लेकिन हमें फर का क्या लगता है? हमें लगता है वो रैबिट है। रैबिट भी तो ऐसे ही होता है फर की तरह, ठीक है। सभी को समझ में आया? Let's sort out these word. Pick the word from the bag and put them on the right shelf. बच्चों आपको राइट शेल्फ में वर्ड्स लिखने हैं। One has been done for you, say the words aloud. ठीक है, आपको देखिए करने हैं। शॉर्ट ई वर्ड से leg, okay student, well and bell. I word से pig, lip and hill. E word से deep, nest, tree, seed, meal, street. And I word से long I word, fish, kite, dice and line. Next देखिए students, do you play any musical instrument? Yes I play. बच्चों आप कोई इंस्ट्रूमेंट प्ले करते हैं तो उसका नाम यहाँ लिखेंगे। यस आई प्ले गिटार, जैसे मैं गिटार प्ले करती हूँ। If no, which instrument do you want to learn? बच्चा अगर आप नहीं बजाते हो तो कौन सा इंस्ट्रूमेंट आप बजाना चाहेंगे? I would like to learn how to play piano. Add these word of the opposite gender in the given sentence. बच्चों देखिए आपको opposite sentence, opposite words use करना है यहाँ पे, ठीक है। अंजूज मदर एंड मदर का होगा father came to the school. My uncle and aunt came to visit us on Monday. The lion and lioness, okay, female lioness को हम बोलते हैं, फीमेल लॉयन को बोलते हैं lioness. Looked lovely at their cub. The king and queen sat on beautiful thrones. The man is running and the woman is walking. My grandfather and grandmother went to the market. Okay student, सभी को समझ में आ गया?
Write any nine words from the given list in the boxes. Put only one word in one box. The teacher will call out any six word. If the word she call out is in the box, put a cross on it. The word who crosses out all the word first shout bingo and is the winner. Student देखिए आपको एनी नाइन वर्ड्स यहाँ लिखने हैं, जैसे young, light, few, slow, fat, up, good, happy and light. ठीक है बच्चों, अब देखिए मैम आपके कोई भी सिक्स वर्ड बोलती है रैंडमली, आपको क्रॉस करना है। जैसे मैंने बोला हैप्पी, हैप्पी क्रॉस कर दिया, स्लो, स्लो क्रॉस कर दिया, इस तरह से करना है, एक ही अपना गेम हो जाएगा। और बच्चों जिसके पहले सारे कट हो जाएंगे वो बिंगो बोलेगा और वो अपना विनर होगा। ठीक है बच्चों, देखिए in what way are these musical instrument different from each other. देखिए बच्चों यहाँ हमें कुछ इंस्ट्रूमेंट दिए गए हैं, ठीक है, ये किसी ना किसी वे में एक दूसरे से अलग है। ठीक है, put them into three group based on how they are played. देखिए बच्चों यहाँ ग-, दिया गया है कि बच्चों इनको हमें, अ, इस तरह से, अ, वो करना है, थ्री कैटेगरीज में इनको हमें डिवाइड करना है कि ये डिफ़र कैसे हैं। ठीक है, तो हम ये लिखेंगे instruments that are play with fingers. ये हमारे कौन-कौन से होंगे बच्चों? तबला, ढोलक एंड डफली। बच्चों ये हमारे हाथों से बजाया जाता है। ठीक है, स्ट्रिंग वाले बच्चों, तार वाले ये इंस्ट्रूमेंट कौन-कौन से होते हैं? देखिए इसमें आपको पिक्चर में दिख रहा होगा, sitar, guitar, violin. Okay, next है हमारा ब्लो इनटू, जिसमें ब्लो फूंक मार के बजाया जाता है, वो कौन सा होता है? फ्लूट, बांसुरी, ठीक है, शहनाई और तारा। ठीक है बच्चों, सभी को समझ में आया कि कौन से इंस्ट्रूमेंट कैसे बजाए जाते हैं। ठीक है, नेक्स्ट है instrument that you play with finger, string instrument, instrument that you blow into. देखिए बच्चों यहाँ हमें सेम वही चीज़ लिखनी है, तबला, dholak and dafli, guitar, violin, sitar, flute, shehnai and iktara. Okay students, next है this is called picture of a musical instrument called a jal tarang. बच्चों इस इंस्ट्रूमेंट को जल तरंग बोलते हैं। देखिए, get six to ten bowls of the same size and shape. Pour water into the bowl, keep the water at different levels. Use two pencil and string the rim of the bowls to make musical sound. देखिए बच्चों, आपको सिक्स टू टेन बॉल्स लेनी है, उन सब में पानी भरना है अलग-अलग लेवल से, ठीक है। फिर दो पेंसिल लेंगे और उनको बजाएंगे तो वो अलग-अलग म्यूजिकल साउंड क्रिएट करेगा। हाँ, देखिए बच्चों, अब हमें यहाँ दो वर्ड्स को ज्वाइन करके हमें नया वर्ड करना है। School plus bag, school bag, tooth plus paste, tooth paste, neck plus lace, necklace, some plus one, someone, bath plus room, bathroom, time plus table, time table, foot plus ball, football, car plus pet, car pet. Okay student, सभी को समझ में आया किस तरह हमने, अ, टू वर्ड्स को ज्वाइन करके सिंगल वर्ड फॉर्म किया। नेक्स्ट है लेट प्रैक्टिस। देखिए बच्चों, हमें इसको कंप्लीट करना है। Get up early in the morning, हमें सबको मॉर्निंग में जल्दी जगना चाहिए। इस तरह से आप इसको कंप्लीट करेंगे। ओके स्टूडेंट्स, आप सभी को समझ में आया कि अपने हमने स्टोरी में क्या पढ़ा, चैप्टर में क्या पढ़ा। एक्सरसाइज आपके लिए मैंने सॉल्व करी है बच्चों। आप सभी वीडियो को देखिए, चैप्टर समझिए और अपनी वर्क, अ, स्टोरी की एक्सरसाइज कंप्लीट कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए और हमारे वीडियोस को लाइक ज़रूर करिए। Thank you.